स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel BR Cinepics में और दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की वीडियोज की श्रृंखला में हम हाजिर हैं आपके लिए एक नए वीडियो लेकर के। तो आज हम आपको एक खास अपडेट देने वाले हैं जो कि bandikui और जयपुर एक्सप्रेसवे से जुड़ी हुई है, जो नया six Lane Highway बनाया जाएगा उससे जुड़ी हुई है। और उसके बारे में हमारे चैनल पर बहुत से कमेंट आ रहे थे कि जो bandikui जयपुर जो नया six Lane Highway बनाया जाएगा वो कैंसिल हो गया है। और जो हमारे व्यूअर थे, दर्शक थे, वो लगातार इस पर कमेंट कर रहे थे कि ये जो नया six Lane Highway है ये रद्द हो चुका है और अब इसको नहीं बनाया जाएगा। तो आज हम आपको विद प्रूफ बताने वाले हैं कि bandikui जयपुर जो नया six Lane Highway है जो बनेगा और जो श्रीमान नितिन गडकरी जी हैं जो कि राजस्थान भारत सरकार के परिवहन मंत्री हैं, उनका ट्वीट दिखाएंगे और आपको जो समाचार चैनल पर जो न्यूज़ चल रही थी उसका स्क्रीनशॉट भी दिखाएंगे और बाकायदा आपको बताएंगे कि आप एक बार वो जो खबर है आप उसको एक बार खुद भी देखें। उससे पहले हम आपको बता दें कि भांडरे से और दिल्ली की ओर जो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का जो वर्क चल रहा है वो लगभग 30 किलोमीटर के दायरे में लगभग पूरा हो चुका है और सिर्फ एक पुल है जिसको इस समय कनेक्ट किया जा रहा है। वो पुल है bandikui आगरा रेल लाइन पर, जो कि इस समय उसकी रूफ का काम हो चुका है और जो कनेक्टिंग का काम है वो वहाँ पर चल रहा है। वैसे हम आपको बता दें कि जो डामरीकरण है वो भी पूरी तरह कंप्लीट कर लिया गया है और उस पुल के आगे भी एक पुल है जो कि डेरा ग्राम में है, वहाँ पर थोड़ा वर्क चल रहा है और इसके बाद जो रामगढ़ है वहाँ पर भी एक पुल है। बाद बाकी जो पुल हैं और जो अंडरपास हैं वो लगभग कंप्लीट हो चुके हैं और उन पर जो डामरीकरण का काम है वो भी पूरा कर लिया गया है। तो हम आपको अपडेट देने वाले हैं bandikui जयपुर एक्सप्रेसवे के बारे में। तो आप देख सकते हैं ये न्यूज़ 18 राजस्थान जो समाचार चैनल है उसका स्क्रीनशॉट है और हम आपको बता दें कि ये खबर 25 दिसंबर को न्यूज़ चैनल पर चलाई गई थी। आप चाहें तो इस चैनल पर जाकर के सर्च कर सकते हैं और वहाँ पर देख सकते हैं कि श्रीमान नितिन गडकरी जी का जो ट्वीट है वो उसमें बताया गया है कि bandikui से जयपुर खंड रोड एन एच घोषित, यानी नेशनल हाईवे बनेगा। और पहले शायद ये स्टेट हाईवे बनाया जा, जाता, लेकिन अब ये नेशनल हाईवे बनाया जाएगा। और bandikui के द्वारापुरा गांव से लेकर के और जयपुर के बगराना ग्राम तक इसको अब बनाया जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि मरुधरा को एन एच की सौगात। इसमें दो रोड बताई गई हैं, एक जोधपुर की है और दूसरी bandikui से जयपुर के बीच में।
और आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है कि बांदी से जयपुर खंड रोड एनएच घोषित। तो श्रीमान नितिन गडकरी जी का ये एक बड़ा ट्वीट था और आप जा कर के देख सकते हैं न्यूज़ इन एटीन राजस्थान पर, जहाँ पर उन्होंने ट्वीट किया है और उसकी जो खबर है, न्यूज़ है, वो उसमें प्रकाशित भी है। और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले कुछ दिनों में संभवतः मार्च के बाद जो जयपुर और bandikui जो नेशनल हाईवे बनाया जाएगा सिक्स लेन का, उसका जो वर्क है वो निश्चित रूप से स्टार्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि उसका सर्वे हो चुका है और किसानों के जो खाते हैं उनके मुआ उनके मुआवजे की राशि उनके खाते में पहुंचना शुरू हो जाएगी। आप देख सकते हैं अभी bandikui क्षेत्र में कुछ बारिश हुई थी, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पर ये पलासन नदी का जो कुछ हिस्सा है उसमें थोड़ा सा पानी भर गया था और ये जो आप दृश्य देख रहे हैं ये पलासन नदी के ऊपर से लिया गया है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पर। तो काफ़ी अच्छी बरसात हुई थी और ये देख सकते हैं आप यहाँ पर जो पौधे लगाए गए थे, प्लांट थे डिवाइडर के बीच में, वो इस समय काफ़ी खुशनुमा हैं, बहुत अच्छे हैं, क्योंकि जो बारिश है वो काफ़ी तेज़ हुई थी और जितने भी पेड़ पौधे थे उनमें पानी लग गया था। तो यहाँ इस समय उनमें जो फूल हैं वो काफ़ी अच्छे खिले हुए हैं। ये आप नीचे देख सकते हैं, नीचे भी प्लांटेशन किया गया है, तीन तीन रो दोनों ओर बनाई जा रही हैं जिनमें कि पौधारोपण किया जा रहा है। तो उनके जो पिट हैं, जो गड्ढे हैं पौधों के, उनमें भी पानी भर गया है। आपको एक नाला भी दिखाई दे रहा होगा जो कि इस समय बनाया जा रहा है, तो उसमें पानी भरा हुआ है और पानी निकास के लिए संभवतया ये जो नाला है वो पर्याप्त नहीं होगा, क्योंकि पानी काफ़ी तेज़ आता है बहाव का। जब भी इस रोड पे गिरेगा दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पर, तो जो वाटर रैंप हैं कई बार वो भी, उनमें भी काम जो पानी है वो बिखरने लग जाए है। तो देख सकते हैं आप काफ़ी पानी भरा हुआ है और जो नाला बनाया जा रहा है उसमें काफ़ी पानी भरा हुआ है। कई बार दर्शक हमसे पूछते हैं कि आप हमको जो आसपास के दृश्य हैं वो ज़रूर बताएं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी बहुत सुंदर दृश्य है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के ऊपर से। ये जो सरसों के खेत हैं इस समय पीलापन लिए हुए हैं और हम ये जो वीडियो शूट कर रहे हैं ये दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के ऊपर से कर रहे हैं। तो बहुत अच्छा जो सुंदर दृश्य है वो यहाँ पर दिखाई पड़ता है और जो लाइटिंग का जो काम है वो भी यहाँ पर बहुत जल्दी शुरू होने वाला है। और ये देख सकते हैं आप, ये चने की फसल है और ज़्यादा बड़ी नहीं है चने की फसल, अभी इसमें फूल नहीं आए हैं। बाद बाकी जो पिंक फूल हैं वो इसमें आते हैं छोटे-छोटे। और इस समय हरियाली और पीलापन काफ़ी है। ये देख सकते हैं आप, बहुत सुंदर दृश्य दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस के ऊपर से दिखाई देता है। और हम कोशिश करेंगे कि जितने भी नेचर से जुड़े हुए जो फोटोज़ हैं दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के आसपास, वो आपको मुहैया कराएं और दिखाने की कोशिश करेंगे।
यहाँ से भी बहुत अच्छा जो व्यू है वो दिखता है, क्योंकि दोनों साइड जो हरियाली है वो लोगों का मन भर देती है, जो भी लोग यहाँ से गुजरते हैं दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे से। फ़िलहाल दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे को जून 2022 से ओपन करने का प्लान चल रहा है। तो जब भी जो ड्राइवर हैं यहाँ से वाहन चलाते हुए निकलेंगे तो उनको जो दृश्य है नेचर के वो ज़रूर दिखाई देंगे। ये जो आप सूट देख रहे हैं ये बेधाड़ी गुजरान ग्राम का है और बहुत अच्छा दृश्य यहाँ पर देखने को मिल रहा है। वैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस के नीचे एक सर्विस रोड निकाला गया है जो फ़िलहाल कच्चाई है, उसमें जो गिट्टियाँ हैं वो डाली गई हैं, बाद में इसका डामरीकरण नहीं किया है, लेकिन आने वाले समय में ये संभवतया जो कंक्रीट का या फिर जो डामरीकरण है वो, वो निश्चित रूप से हो जाना चाहिए। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस से जुड़ी वीडियो हम निरंतर रूप से अपने चैनल पर लाते रहते हैं। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमको कमेंट में ज़रूर बताएँ। यदि आपको कोई सुझाव हो तो वो भी आप हमको कमेंट के द्वारा बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई अपडेट के साथ और एक नई लोकेशन के साथ। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।